प्रेगनेंसी के दौरान कुछ महिलाएं अपने शरीर के कुछ अंगों में भारीपन महसूस करती हैं, यानी कि शरीर के ओल्ड वाइफ्स ऐसा बताती हैं कि दायां पैर, दायां हाथ और दायां पेट के हिस्से में ज़्यादा भारीपन होता है, तो वो बॉय के संकेत होता है। वही अगर प्रेग्नेंट लेडी के किसी भी प्रेगनेंसी के किसी भी मंथ में कंसीडर कीजिए, तीसरे चौथे महीने के बाद ये लक्षण ज़्यादा समझ में आता है, जब आपके बाएं Paro me, बाएं हाथों और बाएं पेट के हिस्से में ज़्यादा भारीपन रहता है, तो ये गर्ल का कनेक्शन है। अब इसके लिए मैं बात करूंगी अपनी प्रेगनेंसी के दौरान क्या मैंने एक्सपीरियंस किया, मेरी कुछ सब्सक्राइबर हैं उन्होंने कैसा अपने शरीर के साथ नोटिस किया, इस बारे में चर्चा की जाएगी। गाइज अगर ये वीडियो आपने देख लिया, सो गाइज आज के आज आपको कुछ ऐसी सीक्रेट जानकारी मिल जाएगी जो अभी आपके मन में जिज्ञासा चल रही है बेबी बॉय जानने की, वो सारी जिज्ञासा शांत हो जाएगी और आपको आपका आंसर मिल जाएगा कि आपको बॉय होने वाला है या फिर बेबी गर्ल होने वाली है। सो गाइज चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हे गाइज, मैं हूं आपके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं प्राइम मॉम ब्लॉग। पहली बार अगर आए इस चैनल पे, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और आप इस वीडियो को भी लाइक कीजिएगा। यहाँ पे हम बात करते हैं प्रेगनेंसी में अपने शरीर में बदलाव की। ओवरऑल इस तरह की चीज़ें कही जाती है कि अगर शरीर में बहुत सारे बदलाव आते हैं तो कुछ बदलाव बेबी बॉय के कारण आते हैं, वही कुछ बदलाव बेबी गर्ल के कारण आते हैं। अब है कि मेडिकल साइंस का एक ही चीज़ कहना होता है कि जो भी बदलाव या शरीर में दर्द है, ये सब कुछ हार्मोन्स की वजह से है। अब एक बार ओल्ड वाइफ्स की बातों को हाईलाइट करेंगे यहाँ पे। वो बताती हैं कि अगर पेट के दाएं हिस्से, दाएं पैर, दायां हाथ में ज़्यादा भारीपन रहे तो बॉय होता है। हालांकि ये पॉइंट किसी किसी में सच हुआ है, सब में नहीं होता है। वहीं अगर बात किया जाए आपके बॉडी के लेफ़्ट साइड की, लेफ़्ट हाथों में, लेफ़्ट पैर में, लेफ़्ट पेट के हिस्से में भारीपन रहना बेबी गर्ल होती है। जबकि मेरे में ये केस हुआ था कि मेरे पेट के कह सकते हैं लेफ़्ट साइड में, बाएं हिस्से में ज़्यादा भारीपन था, तो मुझे कुछ महिलाओं ने बताया बेबी गर्ल होगी, लेकिन आप लोग को जैसा कि पता है मुझे बेबी बॉय हुआ। तो बेबी बॉय या फिर गर्ल इस चीज़ पे बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करता है कि शरीर में किधर भारीपन है तो लड़का और दूसरे साइड भारीपन है तो लड़की होगी। हालांकि ये भारीपन डिपेंड करता है बच्चे के पोजीशन को लेकर। आ, ऐसा कहा जाता है, मेडिकल साइंस का कहना है कि अगर आपका बच्चा पेट में लेफ़्ट साइड ज़्यादा रहता है तो पेट के लेफ़्ट वाले हिस्से में ज़्यादा भारीपन होती है, पेट के राइट साइड बच्चा ज़्यादा टाइम रहता है तो राइट में भारीपन होती है।
मैंने एक चीज़ नोटिस किया कि मुझे मेरे पैरों के दाएं यानी कि राइट पैरों में मुझे बहुत प्रॉब्लम थी। ओवरऑल हर महिलाओं को हो सकता है किसी को Left पैर में प्रॉब्लम हो, Left पैर में ज़्यादा दर्द हो, किसी को राइट पैर में दर्द रहना, ये सब कुछ कॉमन सी बात देखी गई है प्रेगनेंसी के अंदर। हालांकि बेबी जेंडर से इसकी हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है कि ऐसा हो रहा है तो गर्ल होगा, ऐसा हो रहा है तो बॉय होगा, होने को कुछ भी हो सकता है। गाइस, ये चैनल और ये वीडियो जेंडर प्रेडिक्शन का बिल्कुल भी बढ़ावा नहीं दे रहा है, जस्ट मेरी सब्सक्राइबर की कुछ क्वेरीज थी, उसी के कारण मैंने इस वीडियो को बनाया है। Thanks for watching, मिलती हूँ आप सबसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।